नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Savyasachi Saxena, director and owner of Neo E N T clinic, Indirapuram, Ghaziabad, also working as head of department of E N T in Fortis hospital, Noida. आज मैं आपके सामने बड़ी कॉमन समस्या लेकर आया हूँ, जिसको बोलते हैं naak ki haddi badhna. तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि naak ki haddi badhna क्या होता है। बहुत लोगों को समस्या होती है कि उनको नाक से सांस नहीं आती है। एक जनरल नोशन होता है कि मेरी नाक की हड्डी बढ़ गई है। पहले जान लेते हैं नाक में क्या होता है। हमारे नाक में दो तरह का एक फ्रेमवर्क होता है। एक फ्रेमवर्क ऊपर से होता है जो नाक की हड्डी का शेप डिफाइन करता है। समझ लीजिए एक टेंट जैसा हिस्सा है, जो ऊपर का टेंट है वो ऊपर का फ्रेमवर्क डिसाइड करता है। इसके अलावा उस टेंट को अपनी जगह सपोर्ट देने के लिए अंदर से एक पार्टीशन होता है जो नाक की हड्डी को दो हिस्सों में डिवाइड करता है, उसको बोलते हैं नेज़ल सेप्टम। इसके अलावा हमारे नाक में साइड में भी इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ तीन या चार बोन्स होती हैं जिनको बोलते हैं टर्बिनेट्स। ये टोटल मिलके नाक की हड्डियाँ बनाते हैं। अब naak ki haddi badhna किसे बोलते हैं? अगर आपकी नाक का शेप ख़राब है, मान लीजिए ऊपर से नाक टेढ़ी है या ऊपर से ही ख़राब दिख रही, तब तो ये ऊपर वाला फ्रेमवर्क ख़राब है। हालांकि इसका आपकी सांस लेने से, सांस रुकने से कोई ताल्लुक नहीं होता है। ये सिर्फ आपके लिए शेप का या कॉस्मेटिक रीजंस के लिए काम करता है। जो असली में काम करता है वो होता है नेज़ल सेप्टम, जो नाक की हड्डी बीच में होती है, और साइड के टर्बिनेट्स। ये पार्टिसिपेट करते हैं आपकी सांस लेने की शक्ति और क्षमता में। नाक की कैविटी दो हिस्सों में डिवाइड होती है, जिसको जिसके लिए मैंने बता दिया, इसको नेज़ल सेप्टम बोलते हैं। अगर ये टेढ़ी हो जाती है, टेढ़ी क्यों हो सकती है, इसके कई कारण हो सकते हैं। या तो कंजेनाइटल, मतलब जन्म से ही आपकी बॉडी में कुछ जो जीन्स हैं उन्होंने डिसाइड करना है कि इस तरह की नाक का शेप बनना है तो बनना है। या फिर ऐसा हो सकता है कि ट्रॉमेटिक, हमारी नाक की हड्डी का शेप जन्म से लेके सत्रह साल तक ग्रो करती रहती है, तो उसका शेप सत्रह साल तक अफेक्ट हो सकता है। इस दौरान कभी बच्चा गिर जाए, चोट लग जाए तो हल्की फुल्की नाक से खून निकल आता है, बट माँ बाप भी ध्यान नहीं देते हैं, डॉक्टर्स भी इसमें बहुत कुछ करेंगे नहीं, उसके अंदर ट्रीटमेंट करके भेज दिया जाता है। बट उससे होता क्या है कि हल्का सा फ्रैक्चर अगर नाक के अंदर आ जाता है तो नाक की हड्डी टेढ़ी होना शुरू हो जाती है उस केस में। और ये लेटर ऑन जब तक सत्रह साल का बच्चा होता है, अगर ये इतनी सिग्निफिकेंटली टेढ़ी हो जाती है कि उसको परेशान करने लगती है, तब इसको naak ki haddi tedha hona या naak ki haddi badhna बोलते हैं। इसके अलावा साइड की जो बोन होती हैं जिनको टर्बिनेट्स बोलते हैं, वो भी अगर सूज जाती हैं या बढ़ जाती हैं तो उनको भी बोलते हैं naak ki haddi badhna. लेमैन टर्म में तो इन सबको naak ki haddi badhna बोलते हैं। जान लेते क्या लक्षण हो सकते हैं। आपकी नाक बंद हो सकती है, आपकी नाक से खून आ सकता है, सांस लेने में समस्या हो सकती है, सर दर्द हो सकता है। क्योंकि आप नाक से सांस नहीं लेते हैं, मुंह खोल के सांस लेते हैं, तो आपका मुंह भी सूखा रह सकता है, खासकर सुबह उठने पे। मुंह में भारीपन रह सकता है, फेस में दर्द रह सकता है, आपको लगता है कि मेरा फेस भारी भारी रहता है।
कारण क्या क्या हो सकते हैं इसके? एक तो मैंने बता दिया कंजेनाइटल या ट्रॉमेटिक कारण हो सकते हैं। इसके अलावा जो टर्बिनेट्स बढ़ जाती हैं उनके कुछ और भी कारण होते हैं, जैसे कि बार बार जुकाम सर्दी होना, जिसको बोलते हैं साइनोसाइटिस। ये मैं आपको अलग वीडियो में बता चुका हूँ साइनोसाइटिस क्या होती है। साइनोसाइटिस एक कारण हो सकता है, एलर्जी हो सकती है जिस वजह से हड्डी बढ़ जाती है, नाक में सूजन आ जाती है। कुछ लोग दवा नशा करते हैं जो नाक के रास्ते करते हैं, उनमें नाक की हड्डी की प्रॉब्लम हो सकती है। हार्मोनल चेंजेस होते हैं, स्पेशली प्रेगनेंसी के दौरान नाक आपकी बंद हो जाती है जो हार्मोनल कारणों से होती है। मोटापा एक वजह होता है जिससे कि अगल बगल चर्बी जम जाती है और नाक की हड्डी बंद होने लगती है। उम्र के साथ प्रॉब्लम्स आती हैं और बार बार सर्दी जुकाम होना, अगर आप बार बार कोल्ड कैच करेंगे, आप कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम इस तरह की चीज़ें लेंगे तो भी वो आपको अफेक्ट कर सकते हैं। कॉम्प्लिकेशंस में आ जाएं तो इससे बार बार खून निकल सकता है, आप खर्राटे लेते हैं जिससे आपकी बॉडी को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलती है, सर में दर्द रहता है, लगातार आप थोड़े से सेटल्ड नहीं रहेंगे, you will not feel free, आपको लगेगा हमेशा मेरे नाक में सर में कुछ भारी भारी है, तो आप दिन भर जो है अच्छे से काम नहीं कर पा सकते, आप थके थके रहते हैं पूरे दिन के लिए। कुछ लोगों को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो जाता है जिससे कि रात को वो प्रॉपर से सो नहीं पाते हैं और दिन भर उनको नींद आती रहती है, ये भी एक परेशानी हो सकती है। दिखाने के लिए क्या करना होता है? दिखाने के लिए आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर कुछ एग्जामिनेशन करते हैं, सामने से नाक खोल के एग्जामिन की जाती है, नेज़ल एंडोस्कोपी करी जा सकती है, पेट सीटी स्कैन या एमआरआई भी ज़रूरत पड़ती है तो कराए जाते हैं, जिसके अंदर पिक्चर क्लियर हो जाती है कि कहाँ क्या किस तरह से हड्डी आपकी अफेक्ट हो रही है। ट्रीटमेंट पार्ट में आते हैं। ट्रीटमेंट से पहले जान लेते हैं कि घरेलू नुस्खे आप क्या कर सकते हैं। देखिए, आप घरेलू नुस्खों में क्या कर सकते हैं कि नाक को आपको हेल्दी बना के रखना है। उसके लिए आप एलर्जी बचा के रखें, साइनोसाइटिस ना होने दें, ठंडे खट्टे पदार्थों से थोड़ा बच के रहें। अगर आपको लगता है कोल्ड आपने कैच कर लिया है, तुरंत आप स्टीम लेना शुरू कर दीजिए। एलर्जी बचाने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि घर में अगर पालतू जानवर हैं तो आप उनको थोड़ा दूर रखिए, घर में घास फूस ज़्यादा है तो थोड़ा सा अलग कर लीजिए उसको। गद्दों को कवर करके रखिए, रुई वाले गद्दों से। मान लीजिए आपको एलर्जी, आपको लगता है कि लेटने के बाद ही, सोने के बाद ही मुझे एलर्जी ज़्यादा होती है, तो हो सकता है कि आपके गद्दे और तकियों में प्रॉब्लम हो रही हो, तो उनको आप कवर चढ़ा के रखें। इसके अलावा एयर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, स्मोकिंग ना करें और घर में कोई भी सीलन या मॉइस्चर जैसे एरियाज़ हैं तो उनका ट्रीटमेंट तुरंत से तुरंत कर लें। अगर इन सबसे भी बात नहीं बनती है तो डॉक्टर के पास जाना होता है और डॉक्टर फिर आपको इलाज में कुछ एंटी एलर्जिक गोली देते हैं खाने के लिए। अगर उनसे बात नहीं बनती है तो कुछ नेज़ल स्प्रे दिए जाते हैं, कुछ सलाइन स्प्रे होते हैं जिनमें पानी जैसा सॉल्ट रहता है, वो उससे धुलाई करनी होती है नाक की, फ़ायदा मिलता है। उनसे नहीं होता है तो कुछ इंट्रानेज़ल स्टेरॉइड्स भी दिए जाते हैं जिससे कि नाक की हड्डी हड्डी तो देखिए नहीं जाती है उससे, बट उसकी जो उसके ऊपर की जो म्यूकोजा या चमड़ी जिसको बोलते हैं वो श्रिंक हो जाती है, जिससे पेशेंट को सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल जाता है।
अगर इन सबसे भी बात नहीं बनती है तो फिर हमें सर्जरी का सहारा लेना पड़ता है, जिसमें एंडोस्कोपिक सर्जरी होती है, दूरबीन द्वारा सर्जरी करी जाती है, हड्डी सीधी कर दी जाती है। और अगर टर्बिनेट्स बड़े होते हैं तो उनको भी ट्रिम करके छोटा कर देते हैं, या फिर डायथर्मी या आजकल कोबलेशन टेक्निक आ गई है, उससे उनको श्रिंक करके छोटा कर दिया जाता है और पेशेंट को काफ़ी हद तक सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल जाता है। बाद में मैं यही कहना चाहूँगा, इन छोटी छोटी बातों को इग्नोर ना करें। naak ki haddi badhna एक प्रोमिनेंट सिम्टम है, खासकर अगर ये आपकी डे टू डे लाइफ को अफेक्ट करने लगे, आपकी आमतौर की ज़िंदगी सफर होने लगे, तो आप इसका इमीडिएटली इलाज कराएं और बिलीव मी इसका इलाज मौजूद है और आप बहुत अच्छे से स्वस्थ किए जा सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो और अगर आप और इस तरह की जानकारी जानना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा health plus चैनल है, सब्सक्राइब करें इसको आप, और साथ में इस चैनल पे अलग भी वीडियोस दिए गए हैं जिनके बारे में आपको और भी जानकारी मिल सकती है। Please go and have a look. Thank you.